इस बार मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव ने पूरे देश में सुर्खियां बटोरी हैं। बीजेपी और कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर रही है। ऐसी स्थिति में निर्दलीय भी मौके का फायदा उठाने की फिराक में हैं। इस रिपोर्ट में बात होगी चुनावी परिणामों में निर्दलीय की भूमिका के बारे में। नमस्कार, मैं रिद्धि, आप देख रहे हैं Pradesh Tak. रिपोर्ट के मुताबिक एमपी में बीजेपी और कांग्रेस के बागी निर्दलियों ने आपस में बातचीत कर एक विशेष रणनीति तैयार कर चुनावी मैदान में अपनी उपस्थिति दर्ज करा ली है। उनका कहना है कि जिस प्रकार से राजनीतिक दलों ने उनके साथ वादाखिलाफी की है, उसका जवाब चुनाव परिणाम आने के बाद दिया जाएगा। बता दें, मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के दौरान कई दिग्गज नेताओं को टिकट नहीं मिला था, जिसके बाद उन्होंने पार्टी से बगावत कर ली थी और निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला किया था। 17 नवंबर को मतदान संपन्न हो गया है और अब बागी नेता एक साथ नजर आ रहे हैं। दोनों मुख्य पार्टियों ने यानी बीजेपी और कांग्रेस ने चुनाव में एड़ी चोटी का जोर लगाया है। वहीं अब इन दोनों दलों का खेल बिगाड़ने bahujan Samaj party, samajwadi party, aamaadmiparty और निर्दलीय भी पूरी ताकत झोंक रहे हैं। मध्य प्रदेश में सभी बागी एकजुट हो गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक एमपी में इक्कीस जगहों पर निर्दलियों का काफी दबदबा देखा जा रहा है। इसी के चलते मुकाबला त्रिकोणीय हो गया है। इसमें उज्जैन, रतलाम, खंडवा, सिवनी, मंदसौर सहित कई जिले शामिल हैं। सभी जिलों के निर्दलीय प्रत्याशी आपस में एकजुट हो चुके हैं। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि इस बार निर्दलीय विधायक ही सरकार तय करने वाले हैं। राजनीतिक जानकारों का कहना है कि इस बार यह माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश में कई निर्दलीय भी चुनाव जीत सकते हैं, जिससे कांग्रेस और बीजेपी का सियासी गणित बिगड़ सकता है। इसलिए दोनों दलों को जरूरी है कि परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए सोची समझी रणनीति के तहत कदम उठाएं। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही।
देश दुनिया और अपने आसपास की ताजा तरीन वीडियो को देखने के लिए Pradesh Tak को लाइक करें, फॉलो करें और YouTube पर सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। साथ ही ऐसी ताज़ा अपडेट के लिए PRADESHTAK COM पर विजिट करें।